आज कल इंटरेंट के गलियारों में एक डाइवोस कुछ जाद ही फेमोस हो रहा है अब तुम्हें यह बताने की जरुत है ने कि यह डाइवोस किसका है लेकिन इतना फेमोस तो कभी किसी हीरो हीरोईन का नहीं हो जितना यह हो रहा है जब यह न्यूस बाहर आई तो काफी चाहि क्या है वो किसी को नहीं बता क्योंकि यह फ्लाइंग भी इसने बना कर दिया इस पर कोई जवाब देने के लिए तो चलो यह हम लोग चेक आउट करने हैं सब के ओपीनियन भाई लोग क्या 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 कह रहे है और कुछ फोटो जिसमें लिखा हुआ है और बच्चों तो हमें इनसे क्या क्या सीखने को मिलता है तो उसके कमेंट भी पढ़ेंगे तो आज कुछ अलग करते हैं चलो देखते हैं भाई इस फेमस डाइवोस को देखो जैसी मैं आपे लिखूंगा ना फ्लाइंग एफ ल वाई आई एंजी फ्लाइंग बीस डाइवोस सेकिंड न बच्छा के साथ हूं खुश हूं फेखूं एक विडियो भी इडन इडन इंटिटी विच सम परस्नल कॉशन सास्ट वोस अपनी यस अम आ अबलान आरें नो आ एम नौथ हूं अपने बच्छों को पालने के लिए एक पती पत्नी के देख लुएं वो तेसी बात हुएं जो चुप सके हैं होगी कोई बात या है चुप जी इस बार उसके दियर मेरे भी उस आदने का इन एन आउट मैं जान। मेरी श्री जी है मने संबारन खतर यालिटी या है मुसको यू नकली बना देना I cannot forget the eight years I spent with that man इस बात से तो बिलकुल विलन सावित हो गया अपने फ्लाइंग बीस्ट का पुराना वीडियो क्लिप वायरल हो रहा है यह क्या वायरल हो रहा है एक बहुत होगा इस पोटेंट जीज डिसकस कर पापलों के साथ जब बेबी होता है आप जब भी कपल बनेंगे जब भी अपका बीबी होगा so husband especially they feel a lot neglected during first to two to three months क्योंकि maa का सारा time बज्चे के लिए होता है वायरल है मनदब जी तु अभी सोी ए घंडे के लिए बच्चा सारी दा जगाता है तो जब बच्चा फटो तामास की तो आपके लिए ताइम है नी वीवी के पाप most of the extra marital affairs like 80 to 82% extra marital affairs happens when you just have a baby it looks kinda counter intuitive कि you should be more attached as a couple but fact is a number say that और यह देखें कि जो संतान आपकी भी पाल रही है वह आपकी भी संतान है और आप से जादा ही भाइनत कर रही होगा तो अपने आपको दोड़ा कंटोर्श पर रखें करता है ऑफिस जा रहे हैं बाहर जा रहे हैं तो टाइम मिलता है नहीं क्या बोले भाई मुझे कुछ नह है इंडिया में एक ज्यानी तो फ्री है कोई भी किसी को भी कुछ भी दे देता है तो यहां पर क्या मैंटर रहा होगा भाई वह नहीं पता होगा महराज जी का देखके तो भाई मैं भी बहुत जादा सीरियस हो गया यहां पर भाई दिल टूटने का मामला है यार इसमें व तो उस मिनट में जरूरी नहीं कि हमने अपनी 24 गंटे की लाइफ दिखा नहीं क्या पता वह दो गंटे में तो आपने 4 गंटे में कवर कर लिया हो और बाकिकि हमारी जो उनकुट जिंदगी है मला जो हम घुद की परसण लाइफ है उसको क्यामरे पर ना दिखाते हो हो सकत और जो कि होता भी है टाइम बढ़ता जा रहा है जो कि होता भी है तो बहुत सारे लोगों कोई गलत फैमी होती है कि सामने वाला क्रिएटर जो यूट्यूब पर अपनी लाइफ दिखा रहा है यह अपनी सारी चीज़ें हमसे शेयर करेगा जो कि नहीं होता है ऐसा मालो आप आपको भी रखके देखो किसी की जगा कि अगर आप कोई कॉटेंट शूट करते हो तो आपके हर चीज़ दिखाने दिखाओगे अनसर इस ऑफिसली नो भाई परसनल जिंदिगी होती है किसी का परसनल ट्रॉमा होता तो मेरा बस यही मानना है कि उस हिसाब से किसी को जजमत करो अपनी जिंदिगी जीओ मौज लो और हसते खुश हसाओ खुश खुशराओ मौज गरू जो कॉंटेंट देखके आपको खुशी मिलती है उस उसको देखो रहा यार लेकिन लोगों को मज़ा आरा वाई इस डाइवोस को देखने में मतलब कुछ लोग किसी के घर में कुछ हो कोई बंदा कुछ करे ये कुछ करे या कुछ करे हम उनका टोपीक उठाए कामा लेकिन इसमें एक शीज आ है उस बंदे ने सारी इकाई यह उतूब पर उसने पूरा का पूरा अपना सामराज्य बनाया वाई उससे तो लोगों का रिएक्शन देना बनता है अब इसमें गलत क्या है मैं क्या बोलू यार अब योट्यूब का जो एल्गोरिदम वो ऐसी काम करता है जो आपका ट्रेंडिंग टॉपिक होता है आपको उसके उपर वीडियो अब इसमें क्या बोले यार आप बाबाजी ने भी तो वीडियो वाइरल करी दिया है यार वह काफी शॉकिंग रहा सब के लिए वादल सब कुछ ठीक चल रहा ना अंदर अंदर से कोई चीज खारी होगी उनका अलग से चल रहा है कुछ तो लोगों को फिकर तो होई रही ह रहा है इसमें मैं खाली देख रहा हूं कि चल क्या रहा है चल मैं चीजे क्या चल रहे क्रेट कर रहे है अब इस में पीब है का रेक्षिन भी अच्छी बात करते हैं ऑठ है है पीपोई में यहां हम चीज़े को डीकोड करते हैं आइसबर्ग की ऊपर की सथे को नहीं नीचे की उसकी गरही को नापते हैं और इसलिए बजरुए था इस पॉपलन नेरेटिफ को जो प्ले कर रहा था सोशल मेडिया को करीबन एक दो दिन से उसके बारे में बात करना और कई लोगों ने बोला कि मैं प्यार का काम कर रहा हूं मेरे को गौरव ने ऐसा फ्रेंड बोला है यह वीडियो करने के लिए जबकि मेरी गौरव रच्ट्व से आज तक बात भी नहीं परसनल लेवल पर यह और अन इंटेग्रल पार्ट ऑफ यूट्यूप कमुनिटी बट लोग आपस में एक दूसरे के लिए फेवर वाला काम करते हैं या कोई नेरेटिव सेट करते हैं नेरेटिव कौन सेट कर रहा है नेरेटिव सेट करने वाले थे लेप देखा तो मुझे लग लोग जो कि वीडियो में ओपीनियन थोड़े से कम है और अमना रियक्शन को जा कर दो कि अच्छली में हो कह रहा है क्या डिबॉस हो रहा है क्या नहीं हो रहा है समझे रहो ना यार अब यार ऐसे-से कई सारे फोटो भी वाइरल हो रहे है यह फेस्बूक पे ट्विटर पे अलग अलग जगह पे तो यह इसमें लिखा हुआ है यह गौरव तनिजा जिन् चब्केंब दिखाते हैं वह उत्रा दिखाते हैं जितना वह दिखाना चाहते हैं वह सारे हैं अगर गलती से इसकी एक्स वाइफ ने कॉपिराइट लगा तो तेरा सारा चैनल लोड़ जाएगा अब ऐसे थोड़ी होता है अब लोगों कि अलग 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 उपीडियन है वाई यह सारी फोटो वाइरल हो रही है खूब सारी और यहां पर काफी जादा न्यूश चल रही है है अब यह मैं सारी चीज़े दिखाना नहींश था क्योंकि यार इंटरनेट पर पता नहीं क्या क्या चल रहा और अभी नहीं क्या चलेगा मैं यही चाहता हूं कि I hope कि सब कुछ ठीक हो जाए देखो यार मेरा यह वीडियो बनाने में इतना कोई जादा इंट्रेस्ट नहीं था लेकिन आप लोगों मैंने पहले बता है कि यार यूट्यूब का इल्गोरितम ऐसी काम करता है कि जो ट्रेंडिंग चीज़े चल रही है उन पर हमें रियक्शन या फिर उन पर हमें कॉंटेंट बनाना ही पड़ता है तो लास्ट में आपसे यह भी नहीं कहूंगा कि अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी तो लाइक करना हूँ आपका अपना उपीनियन है भाई तो चलिए गाइस में मिलता आप लोगों से न और अपका आपका आप लेडि़र झावी वीर तो ले ख म्रह हमें ले तो ले उत वर हमें ऊशको वीलता है वीलता है और आपका आपका इन तो लेग olması है